तो आज का वीडियो का टॉपिक ये है कि recharge api, recharge api मैं क्यों बोलूंगा कि हमसे लीजिए या क्यों बाकी एपीआई का क्या इशू होता है, तो सारा इस वीडियो में मैं क्लियर करूंगा। बहुत सारे मेरे पास ऐसे कॉल आया है कि सर मैंने इस कंपनी से recharge api लिया है, जब एपीआई लिया था तो मुझे बोला कि दस हज़ार या पंद्रह हज़ार चार्ज होगा, जियो में थ्री पॉइंट फाइव, एयरटेल में थ्री पॉइंट फाइव, ऐसे मार्जिन देने के बाद मैंने चार्ज पे किया। दो दिन बाद recharge का एपीआई का मार्जिन 3.5 से 1% ला के बोला कि ऑपरेटर अभी स्टॉक नहीं है, अभी मार्जिन इतना ही मिलेगा। ऐसा मेरे पास कॉल आया। और एक बंदे तो ऐसे कॉल करके बोल रहे हैं कि सर मैं recharge करता हूँ, एपीआई में सब सक्सेस है, लेकिन recharge कस्टमर को मिलता ही नहीं है। तो ऐसे भी इशू हो रही है। और लास्ट टाइम जो एक बंदे ने कॉल किया, जो हमसे रिसेंटली सॉफ्टवेयर लिया है, recharge का सॉफ्टवेयर, उसने बोला कि सर मैंने एक बहुत बड़ा कंपनी से एपीआई और recharge software दोनों बनाया है, वो खुद ही एपीआई दिया है। एपीआई देने के बाद छः सात महीना ठीक से चला। इसका बाद क्या हुआ कि धीरे धीरे मेरा recharge का ट्रांजेक्शन बढ़ने लगा, तो मैंने क्या किया, एक बारी एपीआई में ज्यादा करके स्टॉक रखना स्टार्ट कर दिया। तो recharge api में ज्यादा स्टॉक करना स्टार्ट कर दिया। एक दिन मैं देख रहा हूँ, सुबह लॉगिन करके देख, लॉगिन करने की कोशिश कर रहा हूँ, एपीआई लॉगिन नहीं हो रही, एपीआई लॉगिन नहीं हो रही है। इसके बाद उसने सॉफ्टवेयर में लॉगिन करने की कोशिश की, सॉफ्टवेयर पे लॉगिन हो रही है, लेकिन recharge api में लॉगिन नहीं हो रही है, सस्पेंड दिखा रहा है। इसके बाद आ, उसने बात किया, बहुत सारे बात किया, नेगोशिएट किया, क्या किया, इसके बाद उसका कोई सॉल्यूशन नहीं है। अभी वो recharge software लेके रखा है, एपीआई ढूंढ रही है, तो मेरे पास आया, आ, कॉल आया उसका, कॉल आने के बाद उसने हमसे एपीआई लेके अभी काम कर रही है। तो इस टाइप का बहुत सारे प्रॉब्लम हो रही है। तो इस वजह से मैं बोलता हूं कि भाई मैं मार्जिन आपको ज्यादा नहीं दे पाऊंगा, जितना मार्जिन होगा उतना ही दे पाऊंगा। ये नहीं कहूंगा कि जियो में मैं थ्री परसेंट आपको दूंगा, जियो में थ्री कहाँ है, मतलब टू परसेंट भी मिलना मुश्किल है अभी के टाइम पे, टू परसेंट मिलना मुश्किल है, थ्री परसेंट मैं आपको कहाँ से दूंगा? लॉस करके तो मैं बिजनेस नहीं करूंगा ना। अगर कोई बंदे आपको टू परसेंट नहीं मिल रही है, अगर आपको थ्री परसेंट बोलेगा, कोई बंदे थ्री परसेंट बोल के आपको मार्जिन दे रहे हैं, तो उसके माइंड में तो कुछ है, इतना तो आपको समझ नहीं होगी। तो कमीशन जितना होगा मैं उतना दूंगा, एपीआई का कोई कॉस्ट नहीं लूंगा, फ्री में आपको एपीआई दिया जाएगा। बिलिंग जो है, हम ये नहीं कहेंगे कि आप इंस्टेंट बैलेंस आप पाएंगे, मतलब दे देंगे हम आपको, ऐसा नहीं होगा। आप अकाउंट पे आईएमपीएस या यूपीआई के थ्रू डिपॉजिट करेंगे, रिक्वेस्ट लगाएंगे, इसके बाद हम अप्रूव करेंगे। मतलब ये नहीं कि आपका आ, मतलब ऑटोमेटिकली एपीआई में बैलेंस ऑटोमेटिकली 99% जो ट्रस्टेबल कंपनी है वो लोग नहीं देता है, ठीक है। जो देता है उसके मतलब वो पर्सनल उसका बात है, लेकिन एपीआई में गेटवे सही नहीं है, क्योंकि एपीआई में बैलेंस ट्रांजेक्शन वैल्यू बहुत ज़्यादा होता है। एक रिटेलर एक हज़ार या पाँच सौ लेके काम करेगी, लेकिन एक एपीआई जो है दस हज़ार, बीस हज़ार, पचास हज़ार, एक लाख लेके काम करेगी, क्योंकि उसके पास नेटवर्क है, उसका पर डे चार पाँच लाख, दस लाख का सेल है, तो वो ज़्यादा अमाउंट भेजेगा। तो उस केस में आप अकाउंट में जो है एनईएफटी करो, आईएमपीएस करके आपको बैलेंस लेनी होगी। तो एपीआई के लिए आपको क्या करना होगा, देखिए नीचे एक वेबसाइट है, डिस्प्ले में देखिए वेबसाइट है Deeperweb.in, इसमें आप साइन अप करेंगे। देखिए साइन अप आप करेंगे लेकिन आपका अकाउंट नहीं बनेगा, आपके व्हाट्सएप में एक मैसेज जाएगी, उस व्हाट्सएप में या तो रिप्लाई करो, या देखिए यहाँ पर एक नंबर भी है, या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी एक नंबर है, इस नंबर पे कॉल करो या व्हाट्सएप करो, को, करके बोलो सर मुझे एक एपीआई अकाउंट क्रिएट कर दो। एपीआई अकाउंट क्रिएट कर देंगे हम, लेकिन आपका लीगल बिजनेस होना चाहिए। आपका वेबसाइट देखेंगे, आपका डॉक्यूमेंट पूरा वेरीफाई होगी, इसका बाद ही आपका एपीआई जो है एक्टिवेशन होगा। इसके बाद एपीआई एक्टिवेशन होने के बाद आप अपना बिजनेस जो है स्टार्ट कर सकते हो। एपीआई इंटीग्रेशन करने में आपको चार पांच दिन दस दिन नहीं लगेगा। आप अपने डेवलपर को बोलिए एक से दो घंटे टाइम लगेगी, एपीआई इंटीग्रेशन करके देगा। अगर आप खुद डेवलपर हो तो आप खुद ही कर सकते हो, एक से दो घंटे टाइम मैक्सिमम लगेगा। आप अपने एपीआई इंटीग्रेशन करके इसको यूज कर सकते हो। आपको याद रखना है, आप जिसके पास भी जाओ, मैं ये नहीं कहूंगा कि हंड्रेड परसेंट मेरे पास से ही एपीआई लो, आप किसी से भी लो, बट आप, आप जो है एपीआई मार्जिन, मार्जिन को एक बार देखो कि बंदे क्या मार्जिन दे रही है। अगर आपको लगता है कि मार्जिन आप ज्यादा मार्जिन दे रही है, आप उसी से लेंगे, ये गलत है। आपको देखनी है कि इस मार्केट में वो कितने दिन से काम कर रही है और इसका खुद का भी रिटेल मार्केटिंग है कि नहीं, और ये क्या क्या काम करता है। जैसे हम PAN Card का काम करते हैं, यूटीआई का, एनएसडीएल का ऑथराइज है, तो ये भी आपको देखनी होगी। तो सब कुछ देखने के बाद वेरीफाई करना होगा, या आप उनसे जीएसटी का सर्टिफिकेट भी मांग सकते हो। भाई बहुत सारे ऐसे इंडिविजुअल है, सिर्फ मतलब पोर्टल बना के रखा है, कुछ जीएसटी कुछ भी नहीं है, पर्सनल अकाउंट देता है, दो तीन बार चार बार एपीआई में बैलेंस आपको दे देगा, पांच नंबर मतलब जब आपका बहुत बड़ा बड़ा अमाउंट भेजेंगे तब आपको एपीआई में ठीक से बैलेंस नहीं देगा, ठीक से सक्सेस मतलब Recharge नहीं होगा। तो ऐसे बहुत सारे बंदे मार्केट में हैं, तो आपको खुद ही डिसाइड करनी होगी और करने के बाद आपको Recharge का एपीआई लेके मार्केट में बिजनेस करना होगा। तो इस वीडियो का मतलब इतना ही था, जितने मेरे पास कॉल आया मैंने सबका कॉल को रिव्यू किया कि इस रिलेटिव एक हम फेस टू फेस एक वीडियो बना के देते हैं।
ताकि सबको मैं समझा सकूँ कि recharge api लेने के बाद अगर आप ट्रस्टेबल बंदे से लेते हो तो सही है, आपको कोई इशू नहीं होगा, क्योंकि आप जो मतलब आप काम करेंगे तो उसको भी मार्जिन इनकम होगी। अगर मुझे 2.2 या 2 परसेंट मिल रही है, मैं अगर आपको डेढ़ परसेंट दे रहा हूँ तो मुझे भी तो अर्निंग हो रही है ना, तो मैं आपसे क्यों ऐसे करूँगा। डेली रेगुलर बेसिस पे अर्निंग हो रही है, आप लाखों का Recharge करोगे, दो लाख, तीन लाख, पांच लाख Recharge करोगे तो मार्जिन मुझे भी मिलेगी। अगर आप ऐसे भी बंदे हैं कि लाफू चलाता है, लाफू सिम चलाता है, एक सिम या दो सिम लाफू चलाते हैं, लेकिन उनको पता ही नहीं है, अगर दो तीन दिन ठीक से Recharge हिट हुआ ना, लाफू ब्लॉक हो जाएगा, लाफू ब्लॉक हो जाएगी। वो मार्जिन थ्री परसेंट कहाँ से देगी? जो लाफू चलाता है वही बोलता है कि थ्री परसेंट मार्जिन मैं दो पाऊंगा, लेकिन लाफू का बहुत सारे सिस्टम है। जब मल्टी Recharge में कोई बंदे एपीआई हम अगर आपको देंगे तो आपका Recharge ऐसे नहीं कि सिर्फ वेस्ट बंगाल या सिर्फ बिहार या सिर्फ यूपी से ही होगा, ऑल ओवर इंडिया से Recharge होगा। जब ऐसा Recharge बार बार होने लगेगी तो तब आपका लाफू ब्लॉक होगा ही होगा। और लाफू सिम में बहुत सारे कैटेगरी में होता है, जैसे एमएनपी करना होता है, सिम एक्टिवेशन करना पड़ता है, बहुत सारी चीज इसमें है। तो लाफू ब्लॉक होगा ही होगा। जब बंदे का ब्लॉक हो जाएगा, बंदे आपका पैसा फंसा देगा। तो ये सारा होता है लाफू में। मैं ये नहीं कहूंगा कि लाफू बहुत बुरा है, लाफू बहुत सारे लोग यूज करते हैं, हम भी कभी-कभी यूज करते हैं, बैकअप में लगाते हैं। हम ये नहीं कहेंगे कि, लेकिन सभी Recharge अगर लाफू में हिट करेंगे तो वो सिम ब्लॉक होने में दो दिन टाइम लगेगा। आप लाफू में आप खुद ट्राई कीजिएगा, एक सिम में आप, आपका ही लॉस होगा। एक लाख बैलेंस लेने के बाद आप उसको Recharge कीजिएगा एक दिन में, दूसरे दिन देखिएगा, दूसरे दिन लेने के बाद देखिएगा लाफू आपका लॉगिन ही नहीं होगा। तो इस टाइप का भी प्रॉब्लम है। हम ये नहीं कहेंगे कि मतलब प्रॉब्लम नहीं है, प्रॉब्लम है, लेकिन आपको ये सब झंझट में अगर आपको नहीं पड़ना है तो Deeperweb.in हमसे एपीआई लेके आप काम कर सकते हो, या किसी ट्रस्टेबल बंदे से एपीआई लेके भी काम कर सकते हो। लेकिन आपको एपीआई लेंगे तो मेंटेनेंस भी आपको ही करना पड़ता है, और ट्रांजेक्शन जितना ज्यादा होगा उतना आपका भी मार्जिन होगी, और जिस कंपनी से आप एपीआई ले रहे हो उसका भी मार्जिन होगा। आप एपीआई लेने के बाद डेली अगर 2000-3000 का Recharge करेंगे तो उस बंदे का क्या मार्जिन होगी, आपसे वो जुड़ के रह के क्या फायदा उसका, कोई फायदा नहीं है। अगर डेली आप लाखों का Recharge, क्योंकि एपीआई देना मतलब मार्जिन बहुत कम है, समथिंग मार्जिन अपने पास रखे, पूरा मार्जिन आप लोगों को देनी है। तो ये चीज आपको भी ध्यान पे रखनी है। और एपीआई लेनी है तो Deeperweb.in स्क्रीन पे देखिए, वेबसाइट है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, व्हाट्सएप है, आप कॉल कर सकते हो, कॉल करके आप डिटेल्स ले सकते हो। साइन अप करने के बाद मैं फिर से बताता हूँ, साइन अप करते ही आपका अकाउंट नहीं बनेगी, साइन अप करने के बाद आपको व्हाट्सएप में मैसेज आएगी, आपको उस व्हाट्सएप में रिप्लाई करनी है या कॉल करके आपको बोलना है कि सर मुझे एपीआई अकाउंट चाहिए, तो इसका बाद ही हम आपका एपीआई अकाउंट क्रिएट करके देंगे। तो यही था सारा इन्फॉर्मेशन। वीडियो अगर आप लोगों को अच्छा लगा तो लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिए, और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब के बटन को दबा के बेल आइकन दबा दीजिए, क्योंकि इसके बाद जब हम वीडियो अपने चैनल पे अपलोड करेंगे उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगी और आप उस वीडियो को देख पाएंगे। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद, जय हिंद।